तो मैंने इस से अगले वाले व्लोग में चिकन चिली और फ्राइड ड्रेस बनाई थी लंच के लिए और बेने जो व्लोग बनाई थी उसमें मेरे फातिमा का कलेक्शन भी आपको दिखाई थी और इसके बाद ये शाम हो गई थी और शाम कमको फूक लगी थी ना तो मैं और फातिमा कीचन में आ गए थे हमने सुचे किया बनाए तो हम बना रहे थे आज होममेड न्यूटेला और डोनट तो उसकी रेसिपी मैं आपके साथ शेर कर रही हूं जैसे कि आप सब को पता ही है कि फातिमा को मतलब खाना बनाने का बहुत शोक है और अभी वेकेशन है ना तो बच्चों के साथ लगता है कि कुछ एक्टिविटी करें लेकिन करने के लिए कुछ ज्यादा रहता नहीं है ना तो यही एक अच्छा उप्शन है कि उसमें जिसमें बच्छों को दिल है ना वही हम करवाए तो फातिमा को खाना बनाने में ज्यादा शोक है तो उसको मै वही बता रही थी कि चलो साथ में बनाते ताकि उसका भी टाइम पास हो जाए और मुझे भी थोड़ी हेल्प हो जाए और इसकी एक आदत है कि जो चीछ जहां से लेने की है वहाँ पर ही रखना है ताकि उसकी के यह हैबिट बनी रहे तो यह हम बनाना स्टार्ट कर रहे है य लेकिन रूम टेंपरेचर और अगर फ्रीज में रखा हुआ है तो आप हलका सी उसको रूम टेपरेचर पर आने तक का गरम कर लेना और यह टू टेबल स्पून हमने शुगर ले लिए है इस टैप के जो मतलब डॉनट है या केक है या बेकिंग बेकिंग के रिलेटेट जो तो आप मेजरिंग कप या मेजरिंग स्पून का ही इस्दिमाल करना तो रिजल्ट बहुत अच्छा आता है अच्छा यह मैंने वन फॉर्थ टी स्पून सॉल्ट ले ली थी और यह टू टी स्पून इस्ट ले लूँगे और यह 40 ml बटर है जिसको मैंने मेल्ट कर लिये थी क्योंकि फ्रीज में पड़ा हुआ था ना तो मैंने उसको भी मेल्ट करके इसमें यूज की हूँ वन रूम टेंप्रेचर एग तो फाइनली बस बस हो गया अभी यह सारी भी इंग्रीडियंट को मैंने मिक्स करके थोड़ी दिर के लिए छोड़ दी थी क्योंकि नमाज का टाइम हो गया था तो मैं और फादीमा दोनों नमाज के लिए चरे गये थे और फिर नमाज पढ़ फीराल दिये थे और थोड़ा थोड़ा सी लास्ट में बचा लिए थे एक साथ पूरा नहीं डाले थे थे तो थोड़ा लास्ट का रेने दिती मुझे लगा था क् dzisiaj राय inward के घिये बहुत मतबसुखा-सुखा आता राई-ड्राइ। जाए कि लज्देग कैण की के छोड़ाइब है कि दे नहीं हो जाता है तो अगे यह पर तो ज्รवक घुनते रहेंगे ना तो यह हो जाता है और यह पातीमा कर रहीती आतो ज्यादा श्टिक हो रहा था अभी आगे जाके में करती हु ना तो दिखिए नहीं होगा तो अभी मैं उसको राइस होने के लिए रख दूंगी और अभी मैं आपको बता रही हूँ के मेरा कितना आटा बचाता ज्यादा नहीं बचाता सिर्फ इतना सी आटा मैंने नहीं डाली थी और मैंने वेट करके ली थी जो आपको स्टार्ट में बताई थी मैंने वीडियो में तो यह मैं अब इसको रख दूँगी और जो मेरी सेकेंड रेसीपी थी न हममेड न्यूटेला वो बनाना स्टार्ट कर दी तो मैंने यह सो ग्राम तक हेजलनट ली थी लेकिन यह जो कप के इसाप से में ले रही थी न तो पूरा कप नहीं भराता तो मैंने क्या की थी कि यह बदाम थी न उसको थोड़ी दिर भिगा दी थी और उपर का जो छिलका रहता है न उसको निकाल दी थी तो देखे यह पूरा प्रॉपर एक कप हो गया तो मुझे एक कप के इसाप से आपको बताना था तो यह एक कप मैंने ली हूँ लेकिन हेजलनट में थोड़ा सी बदा काम से बनाई थी तो मुझे उसका जो टेक्स्चर है वह अच्छा नहीं लगा था प्रॉपर न्यूटेला जैसा नहीं लग रहा था अच्छा उसको तो मैंने रोस्ट करने के लिए रख दी हूँ और अभी यह मैंने पांच गेलेक्सी लेली थी जो 20-20 रूपीस वाली आती है ना वो थी क्रंच बिना की जो रहेंगी ना वो लेना तो ज्यादा अच्छा रहेंगा तो यह मेरे जो हैजलनर से ना वो रोस्ट हो चुके थे तो मैं उसी में अभी थोड़ा पानी एड करूंगी और यह कटोरी है ना जिसमें मैंने यह निकाल के रखी हूँ ना केदब करते हमारा जो डोनट के लिए जो 2 थैना वो कितना अच्छे जिराइज हुआ है ऐसा होना चाहिए मतलब आपका जो भी डो है वो रेडी है डोनट बनाने के लिए अच्छा वो फातिमा उसको देख री ती उसका शेप भी बना रहा ही थी डोनट के लिए और यह जो मैंने कूल में न्यूटेल रखता भी तो मैं घचाइन है, के वाहिक है आधी, निकर शमीघिशान में ले लूँगी these प्हुत ज़री चाल सब दूब ही करने लूफकी चाहिए, कि असलोड़ी बना इनिफ़ी प्हा हो प्हूम्छ प्हूंद़ में नोड़ा, और जैसे आप ग्राइंड करना स्टार्ट करेंगे ना तो पहले तो वह पाउडर पाउडर सा लगेंगा और इसके बाद यह दिको हलका हलका सी और रिलीस करना स्टार्ट कर दिया है तो अभी मैं इसमें 4 टेबल स्पून शूगर एड कर दूंगी यह 1 2 3 और यह 4 और इसमें स्टा तो यह यह कोको पांड काफी टाइम से मेरे पास ढाया हूआ अपर था मुन उल्य यूज ले लींखी तो यह मैंने 2 टेबल स्पून भरकर कोको पाउडर ले ली हूँ और अभी मैं उसको अच्छे से एक बार फिर से ग्राइड कर लूगी मैं काफी देर तक की थी लेकिन एडिटिंग में मैंने कट करके आपको बताए हूँ तो ये इस तरीके से हो जाएंगा पेले थोड़ा सी हाड लगेंगा फिर मैं उसमें टू स्पून भर कर कोई एड कर दूंगी इसमें ओल जो है वह आप घर में जो रेगूलर यूज करते है ना नौर्मल वाला वह डाल देना लेकिन सिंग तेल या फिर बटर इसा कुछ नहीं डालना क्योंकि उसमें क्या है बटर थोड़ा सॉल्टी रहता है ना तो वह भी नहीं जालना आप ज़ेतुन का तिल जो रेता है ना वह डाल सकते है औली ओल और यह मैंने गेले सी मेल्ट करके रखी ती ना वह भी मैंने मिला दी हूँ लेकिन प्रॉपर तरीके से मेल्ट नहीं होती और यह देखिये कितना अच्छा मतलब एकदम नुटेला जैसा ही लग रहा ह जिसने मतलब न्यूटेला को बाइकोट किया है ना और अभी वेकेशन है बच्चों को खाने का दिल कर रहा है ना तो हुम में न्यूटेला बना के दे सकते है क्योंकि मेरे घर में तो बहुत ज़्यादा न्यूटेला खाए जाता है मेरे बच्चे भी माशाला सुबा को नास्ते में भी खाते हैं तो मैं तो मैं तो मतलब ज्यादा ही बना के रख देती हूं या खतम हो जाता है तो फिर बनाते रहती हूं तो यह मेरे पास जार पड़ा था न्यूटेला का ही है तो मैं इसी में फिल करके रख दूंगी और इसको मैं जब निकाल के इसमें डालती हो ना तो आप टेक्स्चर जी कि एक तम न्यूटेला जैसा ही लगता है और इधर यह फातिमा ने डोनट का शेप देना स्टार्ट कर दी थी तो फातिमा तो अभी के अपने इसाब से शेप देती थी लेकिन फिर भी काफी अच्छे शेप बनाई थी काफी काफी अच्छे थे अलहमदोरी रहा बहुत अलग अलग टाइप पे शेप बनाई थी लेकि कि अब युपर आजाएंगा ना तो आप फोईल पेपल को हटा देना जैसी मेंने फॉइल पेपल को हटाई वो सारवी बोल बनके पूरे तेल में तेरने लगे। मेला मीला कर थोड़ा दबागा थे डाली तो मैंने डेही तो नहीं अलग नहीं हुआ मैंने पहले हाद से जॉइन चॉयंट की सारे भी बॉल को फीर मैंने उसको ओलाटो ऑफुल shortened लेकिन जो आगे वाला था ना वो तो कुछ अजीबी तेल में सब बॉल की तरह तेरने लगे लेकिन इसमें भी एक काम कर सकते हैं कि यह जो सारे भी बॉल बने ना उसको हम कांडी में लगा देना है फ्राइ होने के बाद और फिर चोकलेट सोस एक रखना है बाउल में जो है वो परफेक्ट हुए थे और यह दिखो प्लेट में उसने काफी अलग अलग टाइप के शेप बनाई है और आपको बताती हूं आगे तो मैंने तो यह चोकलेट सोस नहीं यूज की थी मैंने तो हममेड न्यूटेला बनाई थी तो वो हमने उसके ओपर स्प्रेट करक इस यह चाए फिर उसको शेप देना चाहिए क्योंकि उसके बाद क्या होता है थोड़ी दिर एस रख देने से वो थोड़ा फुकता है तो जब ही फूग तो फिर बहुत ज्यादा बड़ी साइज में हो गई डॉनट तो इसलिए आप उसको स्टार्ट में ही पतली लेर करें लेकिन फिर भी काफी पर्फेक्ट की है, काफी मतलब अलग अलग शेप बनाई है, तो मुझे वो देखकर रच्छा लगा, जो डोनट वाला शेप पर्फेक्ट जो बनाई है न वो एकदम सही बनाई थी, बाकी जो दो बनाई थी न उसका मुझे साइस थोड़ा बड़ा लग बनाई न अलगा है प्राता. झाल झाल तो यह दिखिए डोनट कितने मस्त एक्दम अंदर से फ्लफी और बहार से क्रंची टाइप हुए थे बहुत अच्छे लग रहे थे और इतने अच्छे थे के मतलब आप बनाएंगे न तो आप मुझे जरू कमेंट करके बताना कि आपके कैसे बने हैं बहुत अच्छे इस उससे लगे है तो मेने लगे अभी के मुझे सूनते हैं कि फातिमा को खेसे लगे है जाा क तो यह ती मेरे वीडियो आयोप कि आपको पसंद आई होगी पसंद आई है तो पुल्हूड़ मेरी चैनल यह को लाइक कीजिए शेयर वो सबसक्राइब कीजिए और मर्न आपको बता i esti कि अगर नुटेलला में बनाकिराइन देती हूं, तो वैसे को माता ли thingHHH सबसे हैं आप कर सकते कहसी है तो इस नाष्टर में भी रोटी नाष्टा करिके सती हुए एक नाष्टे में बणेती हूँ और आसूरू घ्टोप ब्रॉपब लगांगा उड़ अड़ीज़ बड़ी अपर शवागा नड़ीज जड़ीज़ ले एग बड़ीज़ बड़ीज़ भीज़ ले और दूब अज़ीज़ है